हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं VK creator YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं digilocker पर अपना अकाउंट कैसे रजिस्टर करें। अगर फ्रेंड्स आपको पता नहीं है कि digilocker app क्या है तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये एक सरकारी ऐप है जहां पर आप अपने सभी डॉक्यूमेंट्स रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, बिना देरी किए हम वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि digilocker Account Kaise Banaye। इसके लिए आप सबसे पहले अपना मोबाइल का प्ले स्टोर ऐप ओपन कर लेंगे और यहाँ पर सर्च करेंगे digilocker app. तो फ्रेंड्स, आप सबसे पहले digilocker app को इंस्टॉल कर लें। फ्रेंड्स, कुछ समय लगेगा इसे डाउनलोड होने में। इंस्टॉल होने के बाद आप digilocker app को ओपन कर लें। तो दोस्तों, ओपन करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। आप यहाँ पर गेट स्टार्टेड पर क्लिक करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पर क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करेंगे। अगर दोस्तों आपने पहले से कोई अकाउंट बना रखा है तो साइन इन करें, नहीं बना हुआ है तो आप क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करेंगे। तो चलिए हम क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करते हैं। देखिए दोस्तों, आपके सामने जो फर्स्ट ऑप्शन है, यहाँ पर आप अपना आधार में जो नेम है वही नेम यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ जो आधार में दे रखी है वो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद आप अपना जेंडर चूज करें, मेल है या फीमेल है। उसके बाद अपना एक मोबाइल नंबर यहाँ डालें। अगर आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड में लिंक है तो आप वो डाल सकते हैं, आप कोई दूसरा अन्य नंबर भी डाल सकते हैं। आप यहाँ पर सिक्स डिजिट पिन सेलेक्ट कर लें और अपनी ईमेल आईडी डालें। उसके बाद अपने आधार नंबर डालकर सबमिट बटन पर क्लिक कर दें। फ्रेंड्स, जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आप यहाँ पर फिल करें। उसके बाद सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे। आप यहाँ पर अपना एक यूज़र नेम सेट कर लें। जो भी आप अपना यूज़र नेम रखना चाहते हैं यहाँ पर अपना एक यूज़र नेम टाइप कर लें। मैं एक यूज़र नेम टाइप कर लेता हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैंने एक यूज़र नेम टाइप कर लिया है। उसके बाद आप सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे।
तो फ्रेंड्स, आप ओके पर क्लिक करें। आप एक बार यहाँ कंफर्म कर लें कि आपका यूज़र नेम यहाँ अलाउड है या नहीं है, उसके बाद ही आप ओके पर क्लिक करें। तो चलिए अपना यूज़र नेम यहाँ पर ग्रीन में दिखा रहा है, उसके बाद आप ओके पर क्लिक कर लेते हैं। तो चलिए आपका यूज़र नेम सक्सेसफुल क्रिएटेड हो चुका है, एक यूज़र नेम आपका बन चुका है। उसके बाद आपके सामने ऐप का कुछ ऐसा इंटरफेस सामने आएगा। आप यहाँ पर क्रॉस पर क्लिक करके आप यहाँ पर लॉगिन हो चुके हैं। आपके सामने बहुत सारे ऐप्स आ चुके हैं। आप यहाँ पर किसी भी योजना पर क्लिक करके अपना जो भी काम करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हमने ये सीखा है कि digilocker पर अकाउंट कैसे बनाएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद।